नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, घर के व्यंजनों और मकर संक्रांति पर खास तौर पर चिक्की बनाने में सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली तिल या तिल्ली अपने खास गुणों के कारण कई प्रकार से फायदेमंद है। यह आपके स्वास्थ्य को हर तरह से बेहतर बनाने में मददगार साबित होती है दोस्तों। तो आइए आज हम तिल या तिल्ली के गुणों से वाकिफ होते हैं दोस्तों। नंबर वन, तिल का प्रयोग मानसिक दुर्बलता को कम करता है, जिससे आप तनाव, डिप्रेशन से मुक्त रहते हैं। प्रतिदिन थोड़ी मात्रा में तिल का सेवन कर आप मानसिक समस्याओं से निजात पा सकते हैं दोस्तों। नंबर टू, तिल का प्रयोग बालों के लिए वरदान साबित हो सकता है। तिल के तेल का प्रयोग या फिर प्रतिदिन थोड़ी मात्रा में तिल को खाने से बालों का असमय पकना और झड़ना बंद हो जाता है। नंबर थ्री, तिल का उपयोग चेहरे पर निखार के लिए भी किया जाता है दोस्तों। तिल को दूध में भिगोकर उसका पेस्ट चेहरे पर लगाने से चेहरे पर प्राकृतिक चमक आती है और रंग भी निखरता है। इसके अलावा तिल के तेल की मालिश करने से भी चेहरे पे निखार आता है दोस्तों। नंबर फोर, तिल को कूटकर खाने से कब्ज की समस्या नहीं होती है। साथ ही काले तिल को चबाकर खाने के बाद ठंडा पानी पीने से बवासीर में लाभ होता है दोस्तों। इससे पुराना बवासीर भी ठीक हो जाता है। नंबर फाइव, शरीर के किसी भी अंग की त्वचा के जल जाने पर तिल को पीसकर घी और कपूर के साथ लगाने पर आराम मिलता है और घाव भी जल्दी ठीक हो जाता है। नंबर सिक्स, सूखी खांसी होने पर तिल को मिश्री व पानी के साथ सेवन करने से लाभ मिलता है दोस्तों। इसके अलावा तिल के तेल को लहसुन के साथ गर्म करके गुनगुने रूप में कान में डालने पर कान के दर्द में आराम मिलता है। नंबर सेवन, सर्दियों में तिल का सेवन शरीर में ऊर्जा का संचार करता है दोस्तों और इसके तेल की मालिश से दर्द में राहत मिलती है। नंबर एट दोस्तों, तिल दांतों के लिए भी फायदेमंद है। सुबह शाम ब्रश करने के बाद तिल को चबाने से दांत मजबूत होते हैं दोस्तों। साथ ही यह कैल्शियम की आपूर्ति भी करता है। नंबर नाइन, फटी एड़ियों में तिल का तेल गर्म करके उसमें सेंधा नमक और मोम मिलाकर लगाने से एड़ियां जल्दी ठीक होने के साथ ही नर्म व मुलायम हो जाती हैं। नंबर टेन, मुंह में छाले होने पर तिल के तेल में सेंधा नमक मिलाकर लगाने पर छाले ठीक होने लगते हैं।
सूखा जौ पीसकर तिल के तेल में मिलाकर गुप्तांग के सारे दोष दूर हो जाते हैं दोस्तों। 20 ग्राम लौंग को 50 ग्राम तिल के तेल में जलाकर मालिश करने से मजबूती आती है। दालचीनी का तेल, बादाम का तेल, जमाल गोटा का तेल और पिस्ता का तेल, सभी तेल समान मात्रा में लेकर एक साथ मिलाकर रख लें। इसे एक बूंद की मात्रा में रात को सोते समय इंद्रिय पर लगाएं और ऊपर से पान का पत्ता बांधकर सो जाएं। इस तिल का प्रयोग एक महीने तक करने से आपके गुप्तांग का टेढ़ापन दूर हो जाता है दोस्तों, या पतलापन एवं असमानता दूर हो जाती है और वो शक्तिशाली हो जाता है। तो देखा दोस्तों आपने कि तिल का तेल हमारे लिए कितना लाभप्रद साबित होता है। तो इसी प्रकार से अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के दोस्तों। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।